Mokama rail bridge का बड़ी रफ्तार में हो रहा है काम। अगर सब कुछ ठीक रहा तो इस साल के अंत तक या अगले साल के शुरुआत तक यह रेल ब्रिज बन करके तैयार हो जाएगा और मोकामा में राजेंद्र सेतु को रिप्लेस करके एक दो लेन का रेल ब्रिज तैयार हो जाएगा। इसको बन जाने के बाद उत्तर से दक्षिण बिहार जाने वाली गाड़ियों को सिग्नल का अब इंतजार नहीं करना पड़ेगा। फर्राटे भरते हुए रेलगाड़ियां गंगा नदी को पार करेंगी। आज के इस वीडियो में इस पूरे रेल ब्रिज को हम आपके लिए एक्सप्लोर करेंगे, तो चलिए इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। मोकामा गंगा ब्रिज का काम देखिए किस रफ्तार में हो रहा है। पूरा स्ट्रक्चर ट्रस आपको आपको दिखाई दे रहा है। आपको बता दें कि रेल राजेंद्र सेतु के समानांतर एक नए रेल ब्रिज को बन जाने के बाद इस पर से दो ट्रेन एक साथ दौड़ेगी और आपको सिग्नल का इंतजार अब नहीं करना पड़ेगा। कोई भी गाड़ी सिग्नल के लिए अब खड़ी नहीं होगी। जैसे जैसे इसका काम आगे बढ़ रहा है उसके वीडियोस के साथ हम जुड़ रहे हैं, लेकिन फिलहाल आज जब पहुंचे हैं ये ट्रस देख लीजिए, चमकता हुआ ये ट्रस बता रहा है कि किस रफ्तार में काम हो रहा है। आपको बता दें कि 2016 में इस ब्रिज का नींव रखा गया था, लेकिन 2020 में जैसे ही इसका काम शुरू हुआ कोरोना आ गया। उसके बाद जो है काम कोरोना के दौरान ही धीरे धीरे होता रहा, लेकिन अब जाकर के जब रफ्तार पकड़ा तो इस तरफ अगर कैमरा घूमेगा तो वहां से देखिए लगता है कि दो लेयर वाला पुल बन रहा है, ऊपर से इस पर से रोड भी बनाया जा सकता है, लेकिन वहां तो दो लेयर है, लेकिन इसके बाद देख रहे हैं सिंगल लेयर ही, लेकिन ऊंचाई बहुत ज़्यादा है इसका। और यहाँ से वहाँ तक पाँच नंबर पिलर तक लगभग लग रहा है, एक दो तीन, तीन नंबर तक, यानी तीन नंबर पिलर तक जो है ट्रस रखने का काम कंप्लीट हो गया और पाँच नंबर तक शायद पिलर बन गया, चौथा और पांचवा पिलर देख रहे हैं बना हुआ है यहाँ तक। जिस रफ्तार में काम हो रहा है उसको देख करके तो कह सकते हैं कि लोगों को लग रहा है कि जो 2025 में पूरा होने वाला है उसको 2023 में ही पूरा कर दे, इस रफ्तार में काम क्यों किया जा रहा है। पूरे ब्रिज की अगर बात करें तो लगभग 1.9 किलोमीटर लंबा यह रेल ब्रिज है, जिसमें लगभग 18 पिलर हैं। सारे पिलर पर आपको काम होता हुआ दिखाई देगा। यहाँ से पाँच नंबर तक तो कंप्लीट हो गया, छः से लेकर के 18 तक जितने भी पिलर बन रहे हैं सबका कुछ ना कुछ काम हो रहा है। आपको बता दें कि इधर से जिधर से ट्रस रखने का काम शुरू हुआ है, इस तरफ में अगर घूमे तो इधर में अप्रोच रोड का भी काम उधर से बढ़ता हुआ आ रहा है। और एयरकॉन का यह प्रोजेक्ट है जिसे एफकॉन नाम की कंपनी कर रही है, और ये अगर बनेगा, ये अगर बनेगा तो इस तरफ में जो सिंगल लाइन का रेल ब्रिज है इसको रिप्लेस करके नया ब्रिज ये बन करके तैयार होगा। सामने से देखिए पुराना वाला ऐतिहासिक राजेंद्र सेतु से ट्रेन जो है पार हो रही है और ये गुड्स ट्रेन है। जब से हम आए हैं उस प्रोजेक्ट को रिकॉर्ड किए हैं और इसको रिकॉर्ड करें तब से लेकर के अभी तक में सात या आठ गाड़ियों को जाते हुए देख लिए हैं। तो समझ सकते हैं कि ऐसे में जो है ये अगर बनेगा तो दो लेन का रेलवे ट्रैक बिछेगा और कोई भी गाड़ी को सिग्नल के इंतजार में इस तरफ या उस तरफ खड़ा रहना नहीं होगा। घंटों गाड़ियां खड़ी रहती है क्योंकि सिंगल लेन है। अगर एक ट्रेन पार होगी, अगला सिग्नल क्रॉस करेगी, तभी दूसरे ट्रेन को सिग्नल मिलेगा। तो ऐसे में आप समझ सकते हैं। और राजेंद्र सेतु जर्जर हो गया है, इसको लेकर के रिप्लेस करने के लिए उस तरफ में एक सिक्स लेन का गंगा ब्रिज बन रहा है और उसी के समानांतर एक नया रेल ब्रिज इस तरफ में बन रहा है। लगभग 1500 करोड़ का ये प्रोजेक्ट है और 1.9 किलोमीटर लंबा इसमें रेल ब्रिज है और इसके साथ में दोनों ही तरफ का अप्रोच रोड है। उधर में अप्रोच रोड का काम पूरा हो गया है, उस तरफ में अगर आप आएंगे तो पूरा अप्रोच रोड देखिए बनकर तैयार हो गया और इधर में औंटा घाट की तरफ में अप्रोच रोड का काम अभी चल रहा है। उन्नीस सौ उनसठ में अपना ये ऐतिहासिक राजेंद्र सेतु बना था और उसको रिप्लेस करने के लिए अब जा कर के एक नया रेल ब्रिज बन रहा है। और ये अगर बनेगा तो उस टाइम में ये सिंगल लेन का रेल ब्रिज बना था, अब ये दो लेन का रेल ब्रिज अगर आप नज़दीक आएगा तो सामने से आप देख लीजिए दो ट्रैक बिछाने की व्यवस्था इस पर से हो रही है। उस तरफ में एक, एक ट्रैक को उधर में देख लीजिए और दूसरा ट्रैक इधर में बिछाने की व्यवस्था हो रही है। दो ट्रैक बिछेगा, दो गाड़ी एक साथ दौड़ेगी, इस तरह का व्यवस्था है। शानदार पिलर बन गया है। ये तीन नंबर पिलर है, पहला एक दो तीन चार नंबर तक देख रहे हैं स्ट्रक्चर रख दिया गया है और उसके आगे पाँच छः बन करके तैयार है। जैसे जैसे इधर ट्रस रखने का काम पूरा हो रहा वैसे आगे की तरफ स्ट्रक्चर पिलर का भी काम पूरा करते जा रहे हैं और धीरे धीरे ब्रिज को आगे बढ़ाते हुए उस तरफ ले, ले करके जा रहे हैं। आप अगर इधर में देख लीजिए तो कई ट्रस को देख रहे हैं एक साथ रखा हुआ है जो इसके अलाइनमेंट में लगाए जाएंगे। हमारे इस तरफ में पीछे में ये देखिए शानदार एक बड़ी सी क्रेन है, इस क्रेन के जरिए ही ट्रस को ऊपर अलाइनमेंट कराया जा रहा है। तो इस तरह की व्यवस्थाएं आपको दिखेगा। जब आप राजेंद्र सेतु से गुजरेंगे तो इस ब्रिज को आप देखेंगे तो लगेगा कोई विशाल का ब्रिज तैयार हो रहा है और ऐसा देख करके दूर से लगता है कि इस ब्रिज पर ऊपर नीचे दो तल्ला वाला यह भी ब्रिज होगा, लेकिन नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिंगल फ्लोर का यह ब्रिज है जिस पर से सिर्फ रेलगाड़ी चलेगी और अलग से एक रोड ब्रिज उस तरफ में बन रहा है। अगर फ्रेम उधर में आप देखेंगे तो अपने आप में ये वैल्यूबल जगह है। उस तरफ में वहाँ पर सिक्स लेन गंगा ब्रिज बन रहा है। बीच में जो है एक फ्रेम में आप देख सकते हैं कि यहाँ का ये चारों प्रोजेक्ट आपको दिख रहा है। सबसे पूरब दिशा में सबसे आखिरी छोर पर सिक्स लेन गंगा ब्रिज है, उसके थोड़ा सा आगे में ये गंगा वाटर लिफ्टिंग प्लांट है, उसके बगल में ये अपना ऐतिहासिक राजेंद्र सेतु है और इसके बगल में ये नया अपना रेल ब्रिज बन रहा है। इस तरह के काम को होता हुआ आप एक साथ देख सकते हैं। और यहाँ अगर आप आएंगे तो लगेगा कि बदलाव सिर्फ यही हो रहा है या बड़ा बदलाव यहाँ हो रहा है। आने वाले समय में ये दोनों प्रोजेक्ट अगर बन गया तो बिहार एक नए इतिहास को लिख डालेगा ट्रांसपोर्ट के सेक्टर में। समझ लीजिए एक नया रेल ब्रिज और नया सिक्स लेन गंगा ब्रिज जो एशियाज वाइडेस्ट चौंतीस मीटर की चौड़ाई है सिंगल स्पैन पर, उसमें समझ लीजिए इतनी चौड़ी ब्रिज बन रही है जिस पर छः गाड़ियां एक साथ दौड़ सकती है और इस पर दो ट्रेन एक साथ दौड़ सकती है। देखिए कंक्रीट लेके गाड़ी जा रही है सामने में, सामने देख सकते हैं आप। ऐसे ही काम को होता हुआ देखेंगे आप, जबकि संडे है और संडे में दो बजे के बाद प्रोजेक्ट साइट पर कोई नहीं मिलता, लेकिन आज भी देख रहे हैं यहाँ काम हो रहा है, किस रफ्तार में काम को किया जा रहा है। क्योंकि चैलेंजिंग बड़े, चैलेंज बड़े होते हैं। जब बरसात में जलस्तर बढ़ जाता है तो यहाँ पूरा काम यहाँ से वहाँ रुक जाता है और जलस्तर जैसे जैसे धीरे धीरे घटता है वैसे रफ्तार पकड़ता है। जबकि इस बार जो है गंगा का जलस्तर कुछ ज़्यादा ही नीचे आ गया है, ऐसे में इन लोगों के लिए बड़ा आसान है काम को करने के लिए।
उधर से भी देख रहे हैं कि पिलर का काम हो रहा है, उधर में आइलैंड बनाया जा रहा है। अभी चलेंगे उस तरफ से भी तस्वीरें आपको दिखाएंगे। और ये तस्वीर आप देख रहे हैं, शानदार तस्वीर है उधर का भी। और दोनों ही तरफ से जिस तरह से काम आगे बढ़ रहा है, उम्मीद कीजिए कि यह गंगा ब्रिज जल्दी ही बन करके तैयार होगा। इन सारे प्रोजेक्ट का जैसे जैसे काम आगे बढ़ रहा है उसके वीडियोज़ के साथ हम आपके साथ जुड़ रहे हैं और उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो भी आपको अच्छा लगा होगा। इसी तरह के और वीडियोज़ को यूट्यूब पर देखने के लिए Way4U को Subscribe कीजिए। अगर आप हमें फेसबुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को Like कीजिए, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी हम मिल जाते हैं, आप चाहें तो वहाँ हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हाँ, उन सभी लोगों को धन्यवाद जिन्होंने ड्रोन खरीदने में हमें मदद किया है और आप सबों का लगातार सहयोग मिल रहा है। हमने बताया ही आपको कि कोई भी सरकारी एजेंसी या सरकार हम जैसे सोशल मीडिया चैनल चलाने वाले लोगों को कोई भी एडवर्टीजमेंट नहीं देती, ऐसा कोई लॉ नहीं है। ऐसे में आपको बताया ही है कि बहुत कम रेवेन्यू जनरेट होता है यूट्यूब से। ऐसे में आप सब अगर मदद करेंगे हमें तो हम और ज़्यादा आपके लिए वीडियोज़ को बनाएंगे और इसी फ्रीक्वेंसी के साथ आपको वीडियोज़ मिलेगा। हमने पहले भी कहा है आपको, ड्रोन जब गिरा था तो उस समय भी बताए थे कि जिस तरह से हम हार्ट अटैक से पीड़ित हुए, उसके बाद ड्रोन चला गया और फिर जब चैनल का रिटेंशन घट घट गया और इस समय में जब यूट्यूब ने अपने ऐड के रेवेन्यूज़ को भी कम कर दिया, तो ऐसे में एक क्रिएटर कैसे जिएगा ये समझ सकते हैं। अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो इसी तरह का लगातार वीडियोज़ आपको मिलता रहेगा। इसी तरह का और वीडियोज़ को यूट्यूब पर देखने के लिए Way4U को Subscribe कीजिए और समाचार से जुड़ी खबरों को देखने के लिए Way4U न्यूज़ को भी Subscribe कीजिए। इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी हमारी आपसे मुलाकात होती है, आप चाहें तो वहाँ भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं।